दूपिया था 12 दिसंबर 2016 को दो गाय को इसको एक फ़तम गाय के ऊपर बात करेंगे और सर एक केमिकल स्री के ऊपर अपन लाक्ट में एक बास पिर से और बात करेंगे मेरा आप सुनो इस पर पूरा माप बताता हूं दो गाय हम लेके आये थे हम तीन पार्टनर हैं ठीक है और मैंने पहले दिन एक बात कही थी मुझे गुर्देव ने डेशी गाय के ऊपर बताया था कि गाय हमारी माता क्यों है ठीक है तो उन्होंने अपनी रिसर्स के दार पर यह बताया कि इनसान का स्रीर बंदर के स्रीर का डॉलप रूप है और इस स्रीर के अंदर जो प्राण है जो आत्मा है वो गाय की आत्मा का डॉलप रूप है गाय की आत्मा डॉलप होते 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 इनसान की आत्मा मनी है तो मानो स्रीर को गाय आत्मा परदान करती है इ इस भाव का जैसे ही हमें पता लगा उसके बाद फिर मैं इस मिशन पे वर्ब शुरू किया और पार्टनर्स को मैंने यही कहा, मैं बहिए यह हम काम करेंगे, इसमें एक रुपए हैगा तो कोई नदान नी लेना भी अपने को खुद को काम करना है ठीक है, और इस कड़ी को बहुत आगे बढ़ाना है और अपने को गाए की दूद पे काम नहीं करना है गाए का गोबर और गोव मुत्र पे काम करना है आप जो तो मेरी दिल की बात कह दिया आपने मेरी बात को चुलिया सर सर गाए का गोबरो गोमुत्र जो है इसका एक spiritual कारण भी है मैं आपको बता हूँ तो आपकी बात को बल देने के लिए मैं कह रहा हूँ जी ऐसा जो है spiritual और उसमें है कि सभी देवताओं ने जो है ना decide किया कि वो गाए में बराजे थूंगी सब लोग लाइन लगा के पहुंचे सब्सक्राइब करते रहें लक्षमी जी जो है ना अपनी एंट में उन्होंने का मैं तो लक्षमी हूँ मैं क्यों जाओं किसी के पास वो जो है नहीं गई राइट अब ब्रह्मा विष्णु में सभी देवता जो है ना जाके वराजेत हो गए तो अब यह लगी है मैं तो अकेली रह गई हूँ राइट तो यह देर से जो है ना गाए माता के पास पहुंची हो लेकि पता मुझे भी जगह दो हमारे पतिदेव से लेके हरकोई आप में विराजित है तो मैं बाहर अकेले रहके क्या करूंगे मुझे भी आपके जो है नो प्रिश्टा दे दीजिए मैं वहां वह राजित को गोबर में आगई तो उन्होंने का कि माता आप ही देख ली जिए य अब एधि आधत अपना जो है अध्यात में यह कह रहा है तो इसके अंदर कोई बहुत बड़ा मैसेज छेपा हुआ है और वो मैसेज जो आप कह रहे हैं वो ही है कि हमें जो है गाय का गोवर गाय का मूत्र को जो है हम संदार्यत करेंगे तो हमारी खेती अच्छे हो जो उसके बाद हमने वहां काम शुरू करके जो है वह उस mission के अंदर आज हमने एक ऐसा और्गनिक फर्टिलाइजर बनाया है जिससे में किन इंडिया में बारत सरकार ने हमें 18 अलाग रुपए दिया इनाम में अरे यूरिया डीएपी का विकल्प है और इसमें खलका सा कुश्चम में आचे और तोड़ा पुछूं क्या सर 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 जैसे मालो बोबर और मूत्र और उ माϊक्रो बैक्टिरिया हां मायक्रो बैक्टिरिया जो होते हैं basically ऐसे रिचर्च करके ऐसे बहुत सारे मायक्रोब्रोब खोज लिए गए ख़ंने बना लि рук अप्चर वाहं से हमारी रिसर्च पे वहाँ से हमने माइक्रो बैक्टिरिया तियार कर वाई है जो माइक्रोब बैटरी आपने त्यार किये हैं क्या उनमें जो है कि कौन सा माइक्रोब क्या कैप्चर कर रहा है बिल्कुल बिल्कुल पूरा है सर उसका ठीक है तो मैं इसे समझना चाहूंगा और चलिए तो आप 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 आगे बढ़ाईए बहुत अच्छा बहुत क्योंकि यूरिया और जो डिएपी है वो तो साइब जो है हादान की कौन्टिटी को बढ़ा दे लेकिन साथ में वो बिसको भी पैदा कर रही है तो आपका जो अन्न है वो बिसाक्तन है और इसका प्रमाण यह है कि देखिए पंजाब जहां पे एक खेती हो रही है वहां प वो सबसे बड़ी बात क्या है कि आपको ऐसा अल्टरनेट दोगे तब ही वो उतरेंगे तो हमने यूरिया डिएपी के बराबर जो यह खात त्यार किये उससे उनका प्रोडेक्शन जो है उतना परसेंट कम नहीं होगा कम नहीं होगा बलकि तीन साल के बाद जो है वो गलव वो मिट्टी से हाथ दोते थे एवेन आपको जो है कुछ मुलतानी मिट्टी का आपने नाम सुना होगा कुछ को लगाते थे तो जो है बाल बहुत अच्छे सैंपू जैसे हो जाते थे आज हमने अपनी मिट्टी की QUALITY इतनी खराब कर दी कि अभी हम उसे बालों पे लगा बस यह बात है तो इस पर जो है वह हमने सारा काम किया है और इस कड़ी के अंदर जो नैक्स्ट हमारी वर्किंग यह है कि गायों के उपर इस वह मीं हम पन आपके जब आउंगल तो आप से जो है न चैचा यह करूंगा कि हमारी खेती को हम कंपुजित खेती में कैसे करें कि हमने जंगल को काट के खेट बना लिए और यूपी में तो और यूपी में तो और भी कम हो गए है हमारे उस फारम में 60 विगा के फारम में हमने 17,000 प्लस प्रेस्टेशन कर रखा है वाँ चंदन से लेके और हर तरह का फूरूट हमने वहाँ लगाया है वाँ वाँ ठीक है और उसमें केवल और केवल यह जो हम जो खाद बना रहे हैं यह खाद डालते हैं इसके रावा कोई ख हमारी गाएं जो है आज की गेट में 200 फिमेल है हमारे पास गीर ठीक है और वो गाएं 18 तरह का हराचा राखाती है उसी फारम से जनरेट करते हैं ठीक है तो आप नेप पे सर्च कर लेना सीवम डैरी ठीक है नाम डालोगे सीवम डैरी जैपुर ठीक है तो हमारे पूरे वीडि सर होगा वह आपको मैं प्रस्टनल नंबर पर जो है वह सारा वाट्सप कर दूँगा ठीक है तो सर आज चलिए मैं आप जो है आप दूसरा कुछन कुछता हूं क्या आप अपराद मुक्त भारत हेल्दी वेल्दी भारत की मुहिम में एक मात ही कर्मठ जो है उसमें जन तक पहुंचाने में हिसेदार बना चाहते हैं क्या विल्कुल विल्कुल क्यों नहीं सर आप मेरे गुर्देव से दुड़े हुए है पहली चीज यह हमारी गुरु भाई हो गई अब आपक्ता इंटेंशन मेरा इंटेंशन सर्व टू सोसाइटी ठीक है मेरा इंटेंश हो गए है इनकी सोच से लेके हर चीज जो है ना दिखने में जो अच्छी भी लिख रही है वो अच्छी इनकी नहीं है इस देश मेरा इदी चपरासी बनने के लिए आपको सचरित्र होना चाहिए तो हमारा आपको पितनजी बनने के लिए सचरित्र क्यों नहीं होना नेताओं को इनी के गेम में पराजित करना है हमें आप जो भी जुम्मी तारी के में आप नहीं पराजित करना है कि हमें जो है सबसे बड़ा जो काम करना पड़े को इतना बड़ा काम ना तो आप सबसे ना मैं कर सकता हूं जी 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 तो आप जैसे आप जैसे जो लोग है क्य हम उनकी सूचिया बना सकते हैं क्या सर मैं आपको कह रहा हूं ना राजस्थान के अंदर आप पहले मेरी जो भी कोई बात में हैं अभी मैंने आप से फोन पे चल्चा की है इसके बाद मैं आपको जो मेरे जितना भी मेरा लिटरेचर है ठीक है वो मैं आपको वाटसप कर देत ओके ठीक है इसके तहट टारगेट लाचार नहीं रहेगा विबार पहली कंडिशन यह है ठीक है जिसमें गायों के मोतिया बिंद के हमने ऑपरेशन की है इसमें पहली बार 101 गायों के मोतिया बिंद के operation करवाई है मैंने first phase में अभी ठीक है अब मैं उनकी next technology ये ला रहा हूँ क्योंकि विदेशों में गाए जो है वो beef animal है या milking animal है इसके लावा कुछ नहीं है तो अब क्या है कि उनकी lens technology develop नहीं है इतने क्या है उनका जो विजन है वो प्रोपर नहीं आएगा तो वो मैं उस पर development के लिए मेरे आगी कारवाई चल रही है ठीक है तो गायों का ये ये काम तो बहुत आसानी से हो चकता है बाई देखिए जो मानव की आखों का लेंस बना रहा है उसके लिए जो है जाय की आखों का लेंस बनाना से बढ़ाता है ठीक है अपना कुछ नहीं है ठीक है नहीं नहीं देखिए इस देश को बदलना है तो हमें सही सोच के लोग skincare को जोड़ना पड़ेगा है अपरादि है जो कि जूट बोल रहे हैं जो कि बद्मासी कर रहे है जो कि डेमोक्रसी में हैं ही नहीं इनको इनको तो रेपलेश करना ही पड़ेगा कि क्योंकि जो है यह ऐसे अनीमल हो गए है जो कि इस देश के लिए घातक है मैं क्या कह रहा हूं आपन टीम सब बना लेंगे सर ठीक है आप पहले जैपूर पदारो ठीक है मैं जरूर आओंगा मैं जरूर आओंगा और मुझे आपसे बात तरके बहुत अच्छा लगा है और तार्गेट पे दूसरा में मेरा यह है कि मैं अब सिरी सिद्धेश्वर